गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, इस एक चम्मच चीज़ के प्रयोग से मोगरा का पौधा, Jasmine का पौधा एक ही बार में फूलों से, कलियों से भर जाएगा। तो वीडियो में जानेंगे आखिर ये एक चम्मच चीज़ है क्या और इसके अलावा इस चीज़ का प्रयोग हम अपने Jasmine के पौधे में कब और कैसे करेंगे। स्वागत है आपका Farming Tips यूट्यूब पर। अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल का वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो आप लोग हमें सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप लोग इस वीडियो को एक बार लाइक करके शेयर कर दीजिए, जिससे अन्य फ्रेंड्स भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मैं वीडियो की शुरुआत के देता हूँ। तो फ्रेंड्स, सर्दियों के कारण आपके मोगरा के पौधे की कुछ ऐसी हालत हो गई है, तो इस स्थिति में आपको मोगरा के पौधे में सबसे पहला काम करना है, मोगरा के पौधे पर जितनी सूखी हुई ब्रांच हैं, शाखाएं हैं, उन्हें आपको कटर की मदद से या फिर कैंची की मदद से रिमूव कर देना है, कट कर देना है। तो फ्रेंड्स, हमने अपने इस मोगरा के पौधे से सभी सूखी हुई ब्रांच और शाखाओं को हटा दिया है। आप लोगों को भी इस तरीके से अपने मोगरा के पौधे से सभी सूखी हुई ब्रांच और शाखाओं को हटा देना है। अब आप लोगों को जो दूसरा काम करना है मोगरा के पौधे में, वह है फ्रेंड्स गमले की मिट्टी की एक गहरी गुड़ाई। गुड़ाई आपको पाँच से सात इंच गहरी करनी है। हमने यहाँ पर एक टूल ले लिया है और इस टूल की मदद से आपको इस तरीके से गमले की मिट्टी की चारों ओर अच्छे से गुड़ाई करनी है। इस तरीके से आप लोग जो है गमले की मिट्टी की गुड़ाई कर देंगे। उसके बाद आपको इस गमले में से चार इंच गहराई वाली मिट्टी को आपको निकाल लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्दी से मैं इस गमले में से चार इंच गहराई वाली मिट्टी को अच्छे से निकाले लेता हूँ। इस तरीके से आपको मिट्टी निकाल लेनी है, जिससे हमें फर्टिलाइज़र इसमें ऐड करने में आसानी हो। तो इस तरीके से आप लोग जो है गमले की जो मिट्टी है उसे निकाल लेंगे। हमने यहाँ पर चार इंच गहराई वाली मिट्टी निकाल ली है। ये देखिए, इस तरीके से रूट दिखने लगे मोगरा के पौधे की। अगर इससे छोटी मोटी रूट कट जाएगी पौधे की तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो हमने यहाँ पर मिट्टी अच्छे से निकाल ली है। अब आप लोगों को जो तीसरा काम करना है उसके लिए फ्रेंड्स आपको फर्टिलाइज़र लेना है। हमने यहाँ पर एक चम्मच सफ़ेद कलर की चीज़ ली है जो मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में दिखाई है। यह है फ्रेंड्स एप्सम सॉल्ट। इससे हमारे मोगरा का जो पौधा है वो फिर से हरा भरा हो जाएगा, हेल्दी हो जाएगा। तो एक चम्मच आपको एप्सम सॉल्ट मिट्टी में अच्छे से ऐड कर देना है। हमने यहाँ पर गमले की मिट्टी में जो है फर्टिलाइज़र यानी कि एप्सम सॉल्ट अच्छे से डाल दिया है। अब आप लोगों को दूसरा फर्टिलाइज़र लेना है, वो है फ्रेंड्स प्योर डिकम्पोज्ड गोबर खाद।
ये प्योर होनी चाहिए। अगर इसका कलर चॉकलेटी है तो आप लोग समझ जाइए ये प्योर डिकम्पोस्ट गोबर खाद है। ये हमने आधा केजी ली हुई है। अगर आपके पास गोबर खाद अवेलेबल नहीं है तो आप बर्मी कंपोस्ट या फिर कंपोस्ट खाद ले सकती हैं। और इस तरीके से गमले में आप गोबर खाद को अच्छे से ऐड कर देंगे। इससे हमारे मोगरा के पौधे को यह फ़ायदा होगा, पौधे को धीरे धीरे न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे। इससे हमारे मोगरा के पौधे पर भरपूर फूल आएंगे, कलियां आएंगी और हमारा मोगरा का पौधा कुछ ही दिनों में हरा भरा हो जाएगा, हेल्दी हो जाएगा और बहुत अच्छे फूल देने लगेगा। उसके बाद हमें क्या करना है, जो हमने मिट्टी गमले में से निकाली हुई थी उसी मिट्टी को आपको फिर से फिल कर देना है, यानी कि भर देना है। तो चलिए जल्दी से हम इस गमले में मिट्टी फिर से जो है फिल किए देते हैं। इस तरीके से आपको जो है गमले में मिट्टी फिल कर देनी है। अगर मिट्टी में ढेले बने हुए हैं तो उन्हें आप तोड़ दीजिए। तो फाइनली फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर गमले में जो है मिट्टी अच्छे से फिल कर दी है, भर दी है। ये देखिए इस तरीके से आपको जो है मिट्टी फिल कर देनी है। अब आप लोगों को इसमें वाटरिंग करनी है। वाटरिंग आपको भरपूर करनी है जब तक गमले के वाटर ड्रेनेज होल से पानी बाहर ना निकलने लगे, और किसी ऐसी चीज़ से करनी है जिससे गमले की जो मिट्टी है वो उखड़े नहीं। इस तरीके से आपको जो है वाटरिंग कर देनी है। और उसके बाद मोगरा के पौधे को आपको ऐसी जगह रखना है जहां पर पौधे को पाँच से सात घंटे की धूप मिल सके। तो हमने यहाँ पर फर्टिलाइज़र अच्छे से दे दिया है, खाद भी अच्छे से दे दी है और ये काम आपको अभी फरवरी और मार्च में कर देना है। उसके बाद आपका मोगरा का पौधा गर्मियों में कुछ इस तरीके से हमारे इस मोगरा के पौधे की तरह ही आप लोगों का मोगरा का पौधा फूलों से, कलियों से भर जाएगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग इस वीडियो को एक बार लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे अन्य फ्रेंड्स भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें और वो लोग भी अपने मोगरा के पौधे से गर्मियों में भरपूर फूल ले सकें, कलियाँ ले सकें। इसके अलावा अगर आप लोगों की कोई क्वेरी है तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो फिर मुलाकात होगी किसी नए वीडियो के साथ किसी नए टॉपिक पर। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.